हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra ki rasoi में। तो आज की रेसिपी क्या है आप लोग देखिएगा और अगर पसंद आती है तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो।
ये देखिएगा आज हम लेकर के आ गए हैं आप लोगों के लिए चार प्रकार के व्रत के नाश्ते। तो चलिए देख लेते हैं पहला नाश्ता हमारा, जो कि बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं पनीर ले लिया है सौ ग्राम और सौ ग्राम ले लिया है हमने मावा। मावा को अच्छे से भून लिया है, ये देख सकते हैं, और पनीर को ग्रेट कर लिया है ग्रेटर से इस तरह से, और पनीर और मावे को एक में मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे, जिससे क्या है इसके पानी जितना भी है इसके अंदर एक्स्ट्रा मॉइस्चर वो सब सूख जाए अच्छे से। और इसमें इलायची के दाने छील कर डाल देंगे, ये देख सकते हैं। तो ये गर्मी वाली भी रेसिपी एक तरह से कह सकते हैं आप। तो इसमें देखिए हम डेसिकेटेड नारियल डाल देंगे, या आपके पास अगर डेसिकेटेड नारियल नहीं है तो आप नारियल को ग्रेट करके डाल सकती हैं इस तरह से। और बिल्कुल इसका मॉइस्चर हटाना है, बस इतना करना है आपको। तो ये देख सकते हैं क्योंकि पनीर में हमारे मॉइस्चर होता है, मावे में अगर थोड़ा बहुत है मॉइस्चर तो वो भी हट जाएगा साथ में। तो इस तरह से करते हुए देखिए ड्राई कर लिया, बिल्कुल सूख गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको रख देंगे ठंडा होने के लिए बिल्कुल अच्छे से। तो ये देख सकते हैं, ये देखिएगा इस पूरी तरह से ठंडा कर लेंगे इस तरह से हम थाली में डाल करके। ठंडा करने के बाद क्या है, अब ये मिश्री ले ली है हमने। ये गर्मियों के लिए, गर्मियों के लिए मिश्री फ़ायदेमंद होती है और व्रत में भी खाई जाती है। तो ये हमने धागे वाली मिश्री ली है, आप चाहें तो आप कटी हुई जो चीनी की तरह आती है वो भी ले सकते हैं। तो देखिए इसको हम क्या करेंगे, पॉलीथीन में डालकर कूट लेंगे, जिससे कि हम ग्राइंडर में जब ग्राइंड करेंगे ना तो वो आसानी से ग्राइंड भी हो जाएगी। और देखिए इस तरह से धागे भी निकाल देंगे। तो देखिए ग्राइंडर में बिल्कुल बारीक कर लिया है और जो धागे हैं, थ्रेड है, वो हम निकाल देंगे। अगर ऐसे धागे आपके ना निकल रहे हो तो आप स्ट्रेनर से छान लें तो अच्छे से धागे भी निकल जाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से बिल्कुल ठंडा हो चुका है, है जो हमारा बैटर था, इसको बिल्कुल ठंडा करना है। और अब इसमें हम चीनी मिश्री डाल देंगे। अगर मिश्री नहीं है आप चीनी भी ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए लड्डू इस तरह से हल्के हाथों से बना लेंगे। एक बात और गाइस, बहुत जूसी, बहुत रसीले लड्डू बन करके तैयार होंगे और बहुत ज़्यादा झंझट भी नहीं है आपको, तो बनकर तैयार हैं। चलिए नेक्स्ट रेसिपी देख लेते हैं, यानी अपनी बर्फ़ी। नेक्स्ट है, ये देखिए साबूदाना ले लिया है, इसको हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। गाइस हम जो चार रेसिपी लेकर आए इनमें से अगर आपको कोई भी एक रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कोई रेसिपी अच्छी लगी। तो ये देखिए रोस्ट कर लेंगे हम साबूदाने को अच्छे से। तो हल्की आंच पर रोस्ट करना है। देखिए रोस्ट करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि साबूदाने को अगर आप ऐसे ही पीसते हैं तो वो साबूदाना पिसेगा नहीं, रोस्ट करने से ये थोड़ा सा बढ़िया बारीक पिस जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम भूनते भून लेंगे अच्छे से। भूनने के बाद अब हम एक खलबट्टा ले लेंगे। कलर भी चेंज हो चुका है, मगर आपको ऐसे पता ना चले कि आपके भुना है या नहीं, तो इस तरह से खलबट्टा ले लेंगे। देखिए हमने इसको ज़मीन पर भी नहीं रखा है और अच्छे से इस तरह से कूट रहे हैं ना, तो हल्की चोट से साबूदाने के दाने फूट रहे हैं यानी पिस रहे हैं। तो बस इसी तरह से हमको पीस लेना है, इसी तरह इतना ही भूनना है। ये देख सकते हैं कितना बारीक जाके कूट गया है खलबट्टे में। तो अब इसे हम क्या करेंगे, अच्छे से ग्राइंडर में डालकर ग्राइंड कर लेंगे। और देखिए हाफ ग्लास ले लिया दूध, इसको बॉयल कर लेंगे। और फुल फैट मिल्क है हाफ बाउल।
के करीब। तो अब इसे हम अच्छे से गाढ़ा कर लेंगे और ये जो हमारे साबूदाने हैं उनको हम ठंडा कर लेंगे, ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे। देखिए दूध को हम, अगर आप दूध प्योर दूध मतलब मलाई नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फुल फैट का दूध भी ले सकती हैं। मगर दूध के लिए आपको करना क्या होगा, करना ये होगा अच्छे से गाढ़ा करना होगा, दूध थोड़ा सा ज़्यादा लेना होगा। देखिए साबूदाना हमने पीस लिया था, पीनट भी इसमें डालकर पी, पीस लेंगे। ये देखिएगा इस चार स्पून हमने पीनट ले लिए थे भुने हुए, तो इनको भी पीस लिया है, ग्राइंड कर लिया। चीनी ले लिया है एक बाउल, तो चीनी आप ऊपर नीचे आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए दूध में ही डाल देंगे। अब इसे क्या है, दूध पतला हो गया थोड़ा सा, तो इसको हम चीनी को मेल्ट कर लेंगे और अच्छे से पका लेंगे, जिससे कि दूध हमारा गाढ़ा हो जाए। तो बिल्कुल रबड़ी की मतलब कंसिस्टेंसी तक आना है, दूध को लाना है। तो देखिए हमने इसमें मलाई डाली थी, तो मलाई से क्या होगा, जल्दी से जल्दी ये गाढ़ा हो जाएगा। अगर आप दूध लेते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। देखिए जब तक हमारा दूध गाढ़ा हो रहा है तब तक हम इसमें एक ले लेंगे थाली, उसमें डाल देंगे इस तरह से घी और ग्रीस करके रख लेंगे। अब देखिए एक हमने पैन ले लिया है। अब पैन में क्या करना है, चार स्पून घी डाल दिया देना है और जो पीनट और साबूदाना हमने पीस कर रखा था उसको हम अच्छे से क्या करेंगे, फ्राई कर लेंगे अपने घी में। घी थोड़ा सा ऊपर नीचे आप कर सकते हैं, थोड़ा सा ही कर सकते हैं। अगर आप मलाई वाला दूध लेते हैं तो आप घी कम डाल सकते हैं और अगर मलाई वाला दूध नहीं लेते हैं तो आप घी थोड़ा सा डाल सकते हैं अधिक। तो इस तरह से देखिए अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल अच्छी सी खुशबू आने लगे तो बस इतना ही फ्राई करना। देखिए हमने अच्छे से फ्राई कर लिया। अब जो हमने बना करके रखी थी रबड़ी, बस उसको हम डाल देंगे अपने साबूदाना और पीनट में, ये देख सकते हैं अच्छे से, और इसको मिक्स करते हुए हम पका लेंगे। इस तरह से, इस तरह से पकाना है हमको। ये कब तक पकाना है, जब तक ये अच्छे से डो ना बनने लगे, बस इतना ही हमें पकाना है। तो ये अच्छे से डो बन जाएगा, ये देख सकते हैं। तो ये देखिए गाइस, ये अच्छे से पैन छोड़ने लगा है, यानी डो बनने लगा है। तो अब इसे क्या करेंगे, अच्छे से चलाते हुए पकाएंगे। और ये देखिए, ये देखिए गाइस, अच्छे से हमारा पैन छोड़ने लगा है, घी भी दिखने लगा है। तो चलिए अब इसे हम थाली में कर लेते हैं। ग्रीस लगी जो थाली थी उसमें कर लेंगे और इसे हम जमा देंगे। देखिए गाइस, ये साबूदाना का है तो बिल्कुल चिकना नहीं होगा। थोड़ा सा हमें चीनी की क्वांटिटी भी थोड़ी सी कम रखिए। अगर आप ज़्यादा चीनी की क्वांटिटी रखते हैं तो थोड़ा सा चिकना भी हो जाएगा। इस तरह से देखिए बना लेंगे। और अब क्या करना है हमको, बस कुछ नहीं करना है, थोड़ी देर के लिए ठंडा होने रख देना है। उसके बाद में आप इसमें ये देखिए इस तरह से कट के निशान लगा लेंगे और आपकी साबूदाना की बर्फी बनकर के तैयार हो जाएगी एकदम से अमेजिंग रेसिपी। ये देख सकते हैं। देखिए व्रत वगैरह में ज़्यादा मीठा नहीं खाया जाता, इसीलिए हमने चीनी की क्वांटिटी कम करी है। तो आपको थोड़ा सा ये बिखरी बिखरी सी लग रही है, मगर बर्फ़ी बहुत अच्छी बनकर तैयार होती है, आप देख सकते हैं। तो I hope ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। चलिए नेक्स्ट रेसिपी देख लेते हैं, रेसिपी नंबर तीन। तो ये ले लिया हमने कुछ आलू, ठीक है। आलू इसमें कौन से लेने हैं ये ध्यान रखना है, आपको पहाड़ी आलू नहीं लेना है वरना इसमें घी की मात्रा बहुत ज़्यादा लगेगी। तो ये हल्के से येलो वाले आलू हैं जो हल्के से पीले होते हैं, आलू कई प्रकार के होते हैं। तो आपको इस रेसिपी के लिए आलू रेड वाला या फिर येलो वाला ही लेना है, पहाड़ी आलू नहीं लेना है क्योंकि पहाड़ी आलू में घी ज़्यादा लगता है। तो ये देखिए हमने डाल देना है घी दो स्पून के करीब इस तरह से, ये देख सकते हैं दो स्पून के करीब घी डाल देंगे। थोड़ा सा जमा हुआ घी है, अगर आपका जमा हुआ घी नहीं है, मेल्टेड घी है तो आप चार स्पून ले सकते हैं। ये देखिए इस तरह की करछी ले लेंगे अच्छे से और घी को मेल्ट कर लेंगे। मेल्ट करने के बाद देखिए इस तरह की कोई भी करछी ले लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये देखिए आप इसमें आलू डाल देंगे अच्छे से और घी में डाल करके आलू को फ्राई करना है अब अच्छे से। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए गाइस इसको चलाते हुए बढ़िया सा पकाना है। और ये रेसिपी जो है हमारी वो तो ऐसी रेसिपी है कि आप बच्चे हों या बड़े हों, कोई भी हो, कितना भी करे सभी के सभी लोग खाएंगे और पसंद भी सबको आएगी, क्योंकि ये नॉर्मल आलू सबके घर में ही होता है, चाहे वो व्रत रहते हों या ना रहते हों। इतना अच्छा आलू लगता है ना इस रेसिपी में कि आप बिना व्रत के भी बना करके खाना पसंद करेंगे। तो देखिए इस तरह से फ्राई करेंगे दबाते हुए, ये देखिए, देखिए इसे आलू में अगर एक आध गांठ रह भी जाती है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आप इस तरह से फ्राई करेंगे ना तो ये यहाँ पर अच्छे से पक जाएगा और गांठ भी अच्छे से टूट जाएंगे। एक बात और, इस रेसिपी के लिए अगर आप नॉन स्टिक पैन लेते हैं तब तो बहुत अच्छी बात है। अगर नॉन स्टिक पैन नहीं लेते हैं तो आप आयरन का ही पैन लें, स्टील का पैन बिल्कुल मत लें, क्योंकि स्टील का पैन थोड़ा सा चिपकने वाला होता है। अगर स्टील का पैन भी लेना है आपको तो थोड़ा सा हैवी बॉटम का लें, ठीक है। हैवी बॉटम का लेंगे तो उसमें काम चल जाएगा, वरना स्टील का पैन थोड़ा सा गड़बड़ करता है। तो ये देखिए चलाते नहीं बन रहा था इसलिए हमने गैस पर रख लिया है। अब इस तरह से फिर से फ्राई करेंगे और आलू को इतना फ्राई करना है कि आलू में जो घी डाला हुआ है वो सारा का सारा बाहर आ जाए, यानी आलू अपना घी रिलीज कर दे। इस तरह से देखिए ये काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है, ये देखिए। और आप देख सकते हैं घी का इंडिकेशन बस यही होगा कि इस तरह से आप उलट देंगे, पलट देंगे और आपका जब आलू फ्राई हो जाएगा अच्छे से तो ये क्या करेगा, घी छोड़ देगा। घी छोड़ने की वजह से हमारा जो आलू है वो पैन में चिपकेगा नहीं और जब भी आप देखेंगे घी आपको दिखेगा आलू के ऊपर। तो ये देख सकते हैं आलू को फ्राई करने में लगभग धीमी धीमी फ्लेम पर फ्राई करने में लगभग दस मिनट लगा है। क्यों? क्योंकि आलू में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है, उसको सोख खाना बहुत बड़ा टास्क होता है। इस तरह से देख सकते हैं ये देखिए, आप अच्छे से देख सकते हैं आलू आसपास देख देखिए तो ये आलू जब इतना अच्छे से भुन जाए कि रेड रेड दिखने लगे तभी आप समझ लीजिएगा कि आपका आलू भुन चुका है। और ये देखिए घी भी छोड़ दिया है आलू ने अपना, ये देख सकते हैं इस तरह से। तो ये इंडिकेशन है हमारे आलू भुनने का, क्योंकि जितना आलू अच्छा भुना होगा उतना ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। और देखिए आलू भुनने भुनने का दूसरा इंडिकेशन ये है कि आप इस तरह से अपनी करछी को मारेंगे ना आलू के ऊपर तो ऊपर घी दिखेगा। अब इसमें हम डाल डाल देंगे चीनी, तो एक बाउल चीनी ले ली है, वो भी डाल देंगे इस तरह से। अब देखिए आलू इतना हमने सुखाया, इतना भुना हुआ है, लेकिन फिर भी अभी देखिएगा कि बिल्कुल इतना ज़्यादा आलू में हमारा मॉइस्चर है कि आलू एकदम गीला सा हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से आप देख सकते हैं कि आलू में फिर से कितना सारा पानी आ गया है, तो इसको फिर सुखा लेंगे अच्छे से। ये देखिए इस तरह से चलाते हुए सुखा लेंगे। ये देख सकते हैं गाइस, ये आप समझ ही गए होंगे कि हम क्या बना रहे हैं, तो कमेंट करके बताइएगा कि ये हम क्या बना रहे हैं। तो देखिए आलू को अब इतना भूनना है चीनी के साथ में कि देखिए हम स्पैचुला से चला रहे हैं तो हमारा पूरा का पूरा डो जो है वो घूम रहा है आलू का। और ये देखिए अब हमने सर्व कर लिया है, यानी हमारा बन करके तैयार हो गया है आलू का हलवा। तो आप जिससे चाहें वैसे डेकोरेट कर सकते हैं। देखिए इसमें हमने ड्राई फ्रूट नहीं डाला है, आप चाहें तो आप ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बहुत यम्मी टेस्टी सा हलवा बनकर तैयार हो गया। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए नेक्स्ट ट्रिक आप हम देख लेते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी, यानी साबूदाना की खीर। ये तो हर व्रत में ही बनती ही बनती है, मगर अगर हमारी स्टाइल में बना करके आप तैयार करेंगे ना, साबूदाना की खीर बहुत अच्छी बन करके तैयार होगी। ये देख सकते हैं हाफ बाउल साबूदाना हमने ले लिया है, इसको भिगो दिया है अच्छे से। तो बस इतने पानी में भिगोना है कि साबूदाना ओवर कुक नहीं होना चाहिए, ठीक है, ओवर भीगना नहीं चाहिए। तो इसमें देखिए कढ़ाई में डाल दिया एक स्पून घी और डाल दिया ड्राई फ्रूट, इनको भून लेंगे। तो बस देखिए भिगोते समय खासतौर से ये ध्यान रखना है आपको कि साबूदाना को अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर ले। वॉश करने के बाद सिर्फ पानी इतना रखना है साबूदाना में कि बस साबूदाना भीग पाए, ऊपर ना आए साबूदाना के, बस इस तरह से। तो ये देखिए हम अपने ड्राई फ्रूट को रोस्ट कर लेंगे इस तरह से। रोस्ट करने से गाइस खुशबू बहुत अच्छी आती है आपकी खीर में। और देखिए इस तरह से आप बनाएंगे ना तो आपकी खीर जो है वो बहुत अच्छी दानेदार दिखेगी इस तरह से। देखिए अब इसमें एक बाउल डाल देंगे दूध। देखिए जितना हमने साबूदाना लिया था, हाफ बाउल साबूदाना लिया था, तो हम एक बाउल दूध डाल देंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पकाएंगे नहीं। आप बहुत ज़्यादा अगर पकाना है, मतलब आप भिगोते नहीं है साबूदाना, तो उसमें टाइम लगता है पकने में, तो आपका दूध जो होता है वो ज़्यादा जलता है, ठीक है। इसको देखिए बस एक बॉयल आने तक, इतना बॉयल आने देंगे कि आपका थोड़ा सा नारियल इसमें कुक हो जाए, जो ड्राई फ्रूट डालें वो कुक हो जाए, बस ज़्यादा नहीं करना है। आप एक से डेढ़ बाउल भी डाल सकते हैं। तो ये जो बाउल हमने डाली हुई थी दूध का जो बाउल भर के डाला हुआ था वो थोड़ा सा बड़ा था, यानी आप डेढ़ बाउल तक दूध ऐड कर सकते हैं। मतलब साबूदाना का तीन गुना दूध आप ऐड कर लीजिए साबूदाना में। अगर आप ऐसे नहीं समझें तो आप इस तरह से समझ लीजिए कि आपने अगर एक बाउल साबूदाना लिया हुआ है तो आपको उसी बाउल से तीन बाउल दूध लेना है। तो ये देखिए अच्छे से कुक हो चुका है हमारा जो ड्राई फ्रूट है वो कुक होने लगा है। तो इसमें हम डाल देंगे अपने साबूदाना। ये देख सकते हैं, ये देखिए पहले दूध को हल्का सा थिक कर लेंगे, उसके बाद में इसमें साबूदाना ऐड कर देंगे। ये देखिए इस तरह से साबूदाना ऐड करेंगे, सारा का सारा साबूदाना ऐड कर दिया है। और आप देखिए सिर्फ और सिर्फ दो मिनट हम पकाएंगे, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा पकने में, क्योंकि इसको हमने सोक करके रख लिया था साबूदाना को आधा घंटे के लिए। तो ये बहुत अच्छे से साबूदाना की खीर बन करके तैयार हो जाएगी दस मिनट से पंद्रह मिनट में। तो देख सकते हैं इस तरह से, ये देखिए अगर आप साबूदाना भिगोते नहीं हैं तो उसमें टाइम लग जाता है बनने में, मगर बिना भिगोए साबूदाना आप बहुत आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए लगभग हमारी खीर थिक होने लगी है। तो बस इसी तरह से हमें थिक खीर चाहिए, आप देख सकते हैं। ये देखिए तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसमें बनने में, ये देख सकते हैं गाइस। तो अब इसमें हम डाल देंगे चीनी। चीनी डालने से भी थोड़ा सा हमारा पतला हो जाएगा साबूदाना की खीर, पतली हो जाएगी। तो इसको और हम पका लेंगे और फिर ये मतलब भर से हम ज़्यादा नहीं पकाने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादा मतलब भर पका देंगे ना तो बहुत ज़्यादा लिसलिसा सा गाढ़ा सा हो जाता है, वो अच्छा नहीं लगता है। तो चलिए देखिए ये बन करके तैयार हो गई है हमारी खीर। तो हम गैस को बंद कर दिया है और अब इसे ठंडा कर लेंगे। ठंडा करके सर्व करेंगे, या गरम-गरम अगर खाना चाहते हैं, गरम-गरम सर्व करना चाहते हैं तो आप गरम-गरम भी सर्व कर सकते हैं। तो देखिए ये देखिए इस तरह से देख सकते हैं खीर हमारी बनकर तैयार हो चुकी है, ये देख सकते हैं। और चीनी भी मेल्ट हो चुकी है और हमने अपनी गैस को कर दिया है ऑफ। और अब देखिए ठंडा होने के बाद देख सकते हैं, ये देखिए ठंडी हो चुकी है खीर हमारी। और अभी देखिए खीर हमारी कितनी बढ़िया थिक हो चुकी है। अब इससे ज़्यादा ये ठंडी होने के बाद भी जमेगी नहीं, बिल्कुल जैसी है वैसी ही रहेगी। I hope आपको ये चारों रेसिपियाँ बहुत अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी हैं तो please like, subscribe and share करिएगा और ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इनमें से आपको कौन सी रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी। तो प्लीज़ मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय बाय। ये देखिए पास से।